अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उसामा जावेद अपना टीचर के प्लेटफॉर्म से, और आज हमने exercise 2.2 ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स जो है कंटिन्यू करनी है। आज हम स्टार्ट लेने जा रहे हैं इसका Question No 7 which is on factors. सही है, Question No 7 हम स्टार्ट लेंगे कंप्लीट। इसके अंदर फैक्टर्स के फैक्टर्स से रिलेटेड आपके पास दो क्वेश्चन मौजूद हैं। अगर फर्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास four A square plus nine B square. अब यहाँ पे एक बात जो है वो आप सबने नोट करनी है कि ये जो हमें एक नंबर गिवन है ये कौन सा नंबर है हमारे पास, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। सही है, तो जब हम इसके फैक्टर्स बनाएंगे, सही है, तो वो भी हमारे पास क्या होंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर्स ही कहलाएंगे। जैसे अगर मैं यहाँ पे 20 लेता हूँ और मैं कहता हूँ कि मुझे 20 के फैक्टर्स चाहिए, तो 20 के फैक्टर्स क्या हो सकते हैं, टू इंटू टेन एक हो सकता है इसका फैक्टर, सही, क्योंकि टू इंटू टेन करेंगे तो वापस 20 आएगा। एक और फैक्टर इसका क्या हो सकता है, फोर इंटू फाइव, क्योंकि फोर और फाइव को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो अगेन आपके पास क्या आ जाएगा, 20 आ जाएगा। मज़ीद एक और फैक्टर इसका मौजूद हो सकता है two multiply by two multiply by five. तो जब आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो भी आपके पास क्या आएगा, 20 ही आएगा। सही, तो यहाँ पे ये बात नोट रखनी है आपने कि जो भी आप काम करेंगे यहाँ, जब उसका रिवर्स प्रोसेस आपने करना है तो आंसर आपके पास वही आना चाहिए जो कि आपका क्या था, क्वेश्चन था। तो बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। फैक्टर्स का जब भी आपको क्वेश्चन दिया जाएगा तो याद रखना सबसे पहले आपने क्या बनाने हैं, दो ब्रैकेट्स, और उन दोनों ब्रैकेट्स के ऊपर पावर आपकी क्या आएगी, स्क्वायर। सही है, मैंने क्या बनाया, दो ब्रैकेट्स बनाए, दो वैल्यूज थी तो मैंने कितने, दो ब्रैकेट्स बनाए, दोनों के ऊपर पावर क्या आ गई मेरे पास, स्क्वायर आ गई। सही है, और जो आपके पास बीच में साइन होगी, सही है, उस साइन को आपने क्या करना है, चेंज करके लिखना है। जैसे मेरे पास यहाँ प्लस थी तो मैंने क्या लिख दी है, माइनस लिख दी है। अगर माइनस होती तो मैं क्या लिखता, प्लस लिखता। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मेरे पास है फोर ए स्क्वायर, मैंने बाहर होल में स्क्वायर लगा दिया, मतलब मैं अंदर फोर ए स्क्वायर तो अब नहीं लिखूंगा, है ना। मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, टू ए लिखूंगा। क्यों, मैंने यहीं पे आपको एक बात बताई कि जब हम उसे रिवर्स करें तो वापस वही आंसर आना चाहिए जो आपका क्या हो, क्वेश्चन हो। तो देखिए जब मैं इस वैल्यू को रिवर्स करता हूँ तो अगेन मुझे फोर ए स्क्वायर मिलेगा, ऑफ कोर्स मुझे मिलेगा। लेकिन अगर मैं यहीं पे फोर ए स्क्वायर लिख देता ब्रैकेट के अंदर तो मुझे वापस ब्रैकेट ओपन करने पे फोर ए स्क्वायर नहीं मिलता, बल्कि सिक्सटीन ए फोर मिलता। ऐसा ही होता ना। तो हमें तो फोर ए स्क्वायर, हमें रिवर्स प्रोसेस पे क्या चाहिए, अगेन क्वेश्चन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, टू ए लिखेंगे। यहाँ की बात करें तो यहाँ नाइन बी स्क्वायर है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, थ्री बी आ जाएगा।
सही है, मतलब जब इसका रिवर्स प्रोसेस होगा तो ये नाइन बी स्क्वायर लेकर आएगा। लेकिन यहाँ पे प्लस और माइनस का फॉल्ट आ रहा है हमारे पास। हम क्या करें कि जब हम रिवर्स पे जाएं तो ये माइनस प्लस में चेंज हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो आपके पास इमेजनरी पार्ट है इसमें आयोटा ऐड कर देंगे। सिंपली आयोटा से आपको फ़ायदा क्या होगा, जब ये स्क्वायर अंदर जाएगा तो ये स्क्वायर थ्री पे लगा, which means nine B पे लगा, which means B square. जब ये स्क्वायर आयोटा पे लगेगा तो मतलब हो जाएगा माइनस वन, क्योंकि आयोटा स्क्वायर का मतलब क्या होता है माइनस वन, बाहर भी माइनस अंदर भी माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या लेकर आ जाएगा ये प्लस, और जो वन है वो नाइन बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं इस फॉर्म को जब मैं रिवर्स कर रहा हूँ तो मेरे पास again four A square plus nine B square आ रहा है। तो आगे इसमें बढ़ते हैं, आगे यहाँ पे फैक्टर्स बनाने के लिए क्या रख, क्या करेंगे, क्लास मैट्रिक में आपने फैक्टराइजेशन के लिए एक फॉर्मूला सीखा है which is A square minus B square. ये जब हम फैक्टर्स बनाते हैं तो ये फॉर्मूला किस में ओपन होता है, A plus B into A minus B. Basically ये फॉर्मूला यहाँ पे क्लोज हो रहा है, हम उल्टी वर्डिंग जो है वो यूज़ करते आते हैं कि ये फॉर्मूला ओपन होता है, ये फॉर्मूला ओपन नहीं होता भाई, ये फॉर्मूला क्या हो रहा है, क्लोज हो रहा है। यहाँ पे ये फॉर्मूला ओपन है, ब्रैकेट्स के अंदर क्लोज्ड नहीं है। ये यहाँ पे क्या आ गया, ओपन क्लोज हो चुका है, ठीक है, देख रहे हैं ये ब्रैकेट्स के अंदर क्लोज हो चुका है, ये ओपन नहीं है, सही है। तो ये इसकी फैक्टर फॉर्म आ जाती है। अब मैच करेंगे तो ये मेरे पास आ गया ए, ये कंप्लीट आ गया बी। ए प्लस बी की बात करें तो ए की जगह है टू ए प्लस बी की जगह आ जाएगा three B iota. Second bracket A minus B है तो ए की जगह आ जाएगा टू ए माइनस बी की जगह थ्री बी आयोटा। ठीक हो गया यहाँ तक। तो ये हमारे क्या बन चुके हैं, इसके फैक्टर्स बन चुके हैं। यहीं तक क्या होगा हमारा आंसर होगा। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो फर्दर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अच्छा, अब इसी का जो नेक्स्ट पार्ट आपके पास गिवन है, सही है, उसमें आपके पास क्या लिखा हुआ है, three M square plus eight T square. अब इसे आपने क्या करना है, सॉल्व करना है यहाँ पे। तो सेम तरीका हमारा पिछले क्वेश्चन में हमने जो तरीका किया था, क्या था, पहले आप क्या लगाएंगे ब्रैकेट्स, उन ब्रैकेट्स के ऊपर स्क्वायर, सही है। इस ब्रैकेट को मैं थोड़ा लेंदी बना रहा हूँ। स्क्वायर के बाद यहाँ पे जो आपके पास साइन होगी वो चेंज होके लिखी जाएगी, प्लस है तो मैंने क्या कर दी है, माइनस कर दी है। अब बढ़ते हैं हम वैल्यूज़ की तरफ के ब्रैकेट के अंदर वैल्यूज़ कौन कौन सी आनी है। एम स्क्वायर है तो हम सिर्फ एम लिखेंगे, है ना, जब ब्रैकेट ओपन होगा तो अगेन क्या बन जाएगा वो एम स्क्वायर। थ्री की जगह यहाँ क्या आएगा, थ्री की जगह सर यहाँ पे आएगा अंडर रूट थ्री, क्योंकि जब ये स्क्वायर अंदर जाएगा तो स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा, अगेन थ्री हो जाएगा, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर, सही है। सिमिलरली जब यहाँ पे आएंगे तो टी स्क्वायर की जगह तो हम यहाँ पे टी ही लिखेंगे। एट की जगह आप क्या लिखेंगे यहाँ, एट के लिए हम सबसे पहले तो क्या बना लेते हैं एलसीएम।
सही है। वैसे तो टू अंडर रूट टू इस पर लिखा जाता है, लेकिन जिनको नहीं मालूम उनके लिए मैं एलसीएम निकाल लेता हूँ। टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा एंड टू वन ज़ा। अब जो पेयर्स बन जाते हैं उन्हें हम बगैर स्क्वायर रूट के लिखते हैं, और जो हमारे पास पेयर के अंदर नहीं है उसे हम स्क्वायर रूट के अंदर लिखेंगे। तो ये आ गया two under root two T, सही है। अब यहाँ पे हमारे पास जो है माइनस की साइन है, तो इसको प्लस बनाने के लिए हम यहाँ पे क्या लिख देते हैं, आयोटा, सही है। तो जैसे ही ये रिवर्स प्रोसेस होगा तो अगेन यही सेम वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पे हमारा अप्लाई हो रहा है formula A minus A square minus B square का, जो कि इक्वल होता है A plus B into A minus B के। तो यहाँ पे ए की जगह आ जाएगा मेरे पास under root three M plus two under root two T iota, सही है, या आयोटा टी आप इसको लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हैं, कोई इसके अंदर इश्यू नहीं है। सिमिलरली ए की जगह अंडर रूट थ्री एम और minus two under root two T iota. यहाँ तक हमारा क्या हो गया, ये आंसर कंप्लीट हो चुका है, सही है। तो ये हमने फैक्टर्स के कुछ क्वेश्चन जो है वो देखे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्वेश्चन नंबर एट जो है वो सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।